नमस्ते मैं अभी सेक मेरे साथ मौजूद है समाजवादी पालिटी के राष्ट्रिय प्रवक्ता राष्ट्रिय सचीव अब निर्वाचित सांसर बन चुके हैं तो राजी जी पहले आपको दो बहुत बताई धन्यबाद और आप सबको भी शुब कामना है धन्यबाद के साथ कि आप मिस्पक्ष रहकर पूरे चुनाव के दोरां पत्रकारता करते रहे हैं एक लाग तीस सथ हजार से बड़ी जीत हुई जनता ने बड़ी जिम्मेदारी दिये क्या कहने जी एतिहासिक जीत है गोसे के इतिहास में सबसे बड़ी जीत है पुर्वानचल की सबसे बड़ के साथ करूँगा कि उन्युमिद्धू पर खराऊ तो क्या लगता है कि घोसी ने बड़े लंबे समय के अंदराल के बाद एक बड़े नेता को सांसत चुना है क्या वजह रही मैं बड़ा नेता हूं यह नहीं हो जनता तरह करेगी मैं अपने को सांसत चुनने के बाद भी थैसे सबसे कर मैं बाद भाई और बेटेु केता है रहा हूं तो बाए और दीर के लिए हमुदता है कि ऐसका बाद रहता है राद नेतिक प्रिट्स मून पाद्वी deja करें तो आपको भ्राइ बेटे के तरह एंसास वह नात्मक संध बनाने नीरे कामयाव होती है इंसान वह ज्यादा मेहनत करता है जहां उसका भावनात्मक समझ में राजी दिमाग से सुचता है और मैं दिल से घुसी के सेवा करूंगा धिल से लिए ख़ड़ा रहता आया हूं और आफिर सांस तक खड़ा इसके पहले राजी उर्य मोगुव के लिए वाहिए ते जिम्मिदारी मिलती है जिम्मिदारी बिनमरता के साथ उठाना जानता हूं और बड़ी बिनमरता के साथ उठा कर जिन लोगों ने भी उम्मीद भरी आपों से मुझे देखके साइकल के बटन दबाया है जिन लोगों ने मुझे भरुसा और विस्वास जताया है उनकी विस्वास और भरुसी को कहीं से भी ठेस न पहुंचे इसके पूरी इमादारी से महनद करता रहा हूँ पहली प्रत्मिक्ता क्या होगी राजी राजसांसर के तौर पहला काम क्या करने जा रहे हैं बहुत बाते हुए बड़े दावे हुए लेकिन पहला काम क्या होगा जनता के लिए एक बात बता दूँ मैं जैसा दिल से हूँ वैसे दिमाग से हूँ वैसे जुबान से हूँ मैं सोचता कुछ और करता कुछ और वाला नहीं हूँ आप लोगों के सामने जनसभाओं में जिन बातों को मैंने उठाया था जिन बातों पर जनता से असरवाद मांगा था वही मेरी प्रत्मिक्ताय रहेगी नौजवान हमारी प्रत्मिक्ताय रहेंगे बुलकर हमारी प्रत्म तो क्या लगता है कि समाजवादी उन्हें ऐसा क्या किया कि एतिहासी जीत हुई सपा के लिए कि मैं अपने हर भाशन में लोगों सपील करता था कि जिस सरकार ने हमारे बेटे और भाईों को बेरुजगार कर दो और मुझे लगता है जो पेपर लीक महांगाई बेरुजगारी जूट जूमला कहें सुनवाई नहोना लोगों में हतासा निरासा एक डिप्रिशन का दोर च करते हैं सही समय पर अपनी अभिवक्ति करिए अपने आक्रोज को व्यक्त किया है अब विपक्ष की जिम्मदारी है मेरी नहीं में संपूर विपक्ष के निताव से कौँगा अगर आप कि इंडिया कड़ बंदन बंती की सरकार बंती जिसकी सर्भावनाय प्रवल है तब औ अपनी जिम्मदारी से पिछे नाटिये हम सारे लोग मिलकर लोगों के आकांचाओं का पूरा करने का प्रैस करें क्या लगता है कि घोसी में राजीव राए कि इतनी बड़ी जीत की वजह क्या है किया कैसा आप लोगने राजनेंती का प्रभावना समिक्र बनाया कि इतनी बड़ी जीत हो गई गोसी के जीत ने उन सभी लोगों को एक संदेश दिया है जो सिर्फ चुनाव के दोरान जाती है सेंप्रान जोड़ता चले आते हैं मैं कहा करता था आप लोगों को सभी कहा करता था कर यह धारा यह कांसेप्ट लागो हो जाए तो कोई भी जन देता कोई जनता के लिए काम ही नहीं करेगा जब इस मेरे दिल में कर लग जाए यार मैं दस साल से महनित किया लोगों के दुख सुक में खड़ा रहा भाई यो बेटे हाग बनकर उनकी सेवा करता है लेकिन फ़राने जात फ़राने जात आ गया और तो उनको उट मिल गया तो कोई क्य साथ करेगा तो कुमसूष करेगा उसी को जंता आशिरवाद देगी और उहां जाकर जात का संगरनम धर्म का सब्क्राइब पार्टी में तूट जाते हैं लोग सभाग में घोसी का चुनाव यहां पर दो-दो मैं यू कहें तो जनपत में तीन मंतिर हैं दो डिप्टी सीम ने डेरा डाला प्रहाल मंत्री और सीम को भी आना पड़ा उसकी बावजूद भी भाजपा का समय कर नहीं चला क्या घोसी संके कि बहुत हुआ जूला बहुत हुआ जूट बहुत हुए चेवादे अब हम किसी पर भरुसा करेंगे जो हमारे वीच में रहा है और बिना किसी पत पर रहते हैं भी हमारे सुक्दुख में सामिल की वाया है यह बहुत बड़ा संदेश घोसी के लिए नहीं मुझे लगता कि साविरी पार्टी के सिर्ष नितितों को भी सोचना चाहिए कि जो जहां मेहनत किया हो उसको वहां मुकर मिलना चाहिए हम आते हैं आपके सामने उंप्रकास राजबर थे बड़ी बड़ी दावे कर रहे थे उनके बेटा चुनावी मैदान में थे क्या लगता है कि उंप्रक करताओं को छोटा समझें बड़ानेता नहीं हो सकता है जो जनता खुद को जनता का मालिक समझें भी बड़ानेता नहीं हो सकता है यह सही है इसलिए मेरे जिम्मेदारी और बड़ी हो जाती है कि यहां चुनाव हराने के लिए मुझे हराने के लिए माने प्रधान मंतरी जी लेक्षा मंत्रीज जी मुख्र मंत्रीज जी मुख्र मंत्रीज जी अपेडि़ा तर्भा नौर्णर नौर्ण जी殯 ना को लाला पड़ा अच्छा होता गाइऩ साब खुद तो उन लोगों को भी समझना चाहिए कि किसी के दिमाग पर लागातार चोट करके अपना गुलाम नहीं बना सकते एक मंत्री जी हैं जो जिले के डेरा डाले हो थे एके सर्मा यहां तक की बूत पर भी दिन भबने रहे हैं क्या लगथा कि आपके खिलाप इतनी बड़ी योजना बनाए फिर भी शकल बड़े भाई हैं अभी उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया इसका जवाब और दे सकते है जिस recovery झजहां कि जयओ कुछ करना चाहां उसका जवाब घोशी की जन्ता ने दे दिया जब गोशी की जन्ता ने दे दिया चुनाव खत्म हो गया परढ़ nova तो में आरो परत्यारों में जयब हगर यह आपक्षा करूँगा कि सारे लूग मिलकर घोशी की काम रहना चाहिए लोग तंत्र के लिए लोगों के भरुसा के लिए और लोग आपकी इज़त करें इसलिए कि पुर्वांचल में सत्ता के बगावत के तेवर होते हैं तो क्या लगता है कि पुर्वांचल ने वह अपनी सिध्ध कर दिया बगावत प्रुवांचल में के लोग अजादी के लड़ाई से करन्तिकारी रहे हैं, प्रुवांचल के लोग अन्याय को बहुत दिनों तक बर्दास नहीं करते हैं, जूट को सहते नहीं हैं, प्रुवांचल के लोग अगर इस तरह का बगावत करके जवाब दिये हैं, तो जो डबल इ है लगता है कि नहीं लगता है पद्रहामादी जी कि पिछले जीत कितनी अभी जीत कितनी चारो तरफ हाथ चुके हैं और कई तो स्ट्रीटें लाश्ट में जैसे बासकाओं का कुछ सौवेडर सोट से हराए गया कई डियम बैट कर चुनाव हराए हैं हमारे डाक्टर नवर कि संथ और को भी इसी तरह आप परुका बाद से हरा है गया जो अभी नहीं हुआ है तो उनके पूरे दिन शुरू होगे अच्छे दिन तो जनता कि कभी आये नहीं अच्छे दिन की का वाधा करके जो सत्ता में उनके पूरे दिन प्सुरू हो जाए जो डेवैंध पर दूनि काईदे से बड़ी बड़ी बाते करते हैं इस भाजबा के सरकार को इस्तिपाप पेश कर देना चाहिए जनता ने उने सीरे से खारिज कर दिया है अब कुछ जगह जुगार से यहां से वहां से और जो उनके कटबंधन में साथी हैं मैं उनसे भी पिक्षा करूंगा कि जनता क बहुनाओ के कदर करें अगर बीपक्ष बाती जनता पार्टी को सत्ता के लायक नहीं समझा है सब्सक्राइब कर दिया है तो भी उनके साथ रहकर अपने कट को छोटा ना करें तो मेरे साथ थे घोसी के नवनिर्वाची सांसद राजीवराय राजीवराय के उपर घोसी के जनता ने बड़ी बहुमत दे करके बड़ा बोज भी लाद दिया है अब देखना होगा कि राजीवराय जनता की उम्मीदों पर कितना खरा उतरते हैं पत्रिका उत्रप्रदेश के रिए अविशेख सिंग महुग